और हमको कुछ फटा-फट बनाना है और बहुत फस्ट फ्री कुकिंग करना है तो ऐसे में हम क्या करें कभी-कभी सबजी नहीं है यह सब प्रॉब्लम हम विमेन फेस करती है है ना तो चली आज कुछ ऐसा बनाते है कि बहुत सबजी की जरूरत नहीं है बहुत टाइम कंसुमिंग नहीं है और जल्दी जल्दी बनाना है और हम बनाएंगे आज बहुत ही बढ़िया डिश साउथ इंडियन क्रिस्पी कप डोसा आप बोलेंगे कप डोसा क्या इसमें यह कप मे इसलिए बोलते हैं कि इसमें सब जो मेजर्मेंट है वन कप है इसलिए इसको बोलते हैं क्रिस्पी कप डोसा इसमें हम आज चावल का उप्योग नहीं कर रहे है इसमें हम जो यूज करेंगे वो है उड़त दाल, चना दाल और बेसन उड़त दाल कितनी लेंगे? वन कप वाश करके सोख करने के लिए रख देंगे अभी जो मैंने मेजर्मेंट लिया है वो है एक कप यानि की करीबन 250 ml लेकिन अगर आपके पास ये मेजरिंग कप नहीं है तो आप कोई भी साइज का कप अपने उपयोग के हिसाब से यूज कर सकते हो अब ये दोनों दाल बहुत अच्छी तरह भीग चुकी है चार से पाच घंटे तक भीगोने के बाद अब इसको हम ग्राइंड करेंगे और ये ध्यान रखेगा कि पहले मिक्सी में उड़त की दाल पीसिएगा जिससे वो स्टिकी हो जाता है मिक्सर का जो बॉल और उसके बाद आप ग्राइंड कीजिए चने की दाल तो इससे क्या होगा कि मिक्सी का बॉल क्लीन हो जाएगा और फिर दोनों दाल को मिक्स कर दीजिएगा अब ये बैटर पीस चुका है तो अभी डालेंगे हम वन कप बेसन सॉल्ट अल्मोस्ट वन एन हाफ टीस्पून और हलका सा हम डालेंगे फ्रूट सॉल्ट अब इसको हमें एक बार मिक्स करना है मिक्स करने के लिए ऐसा विस्कर लीजिएगा इस बैटर को फर्मेंट नहीं करना है जब या पीसे आप उसको यूज कर सकते हो अब इसमें हम डालेंगे पानी अगर ये बैटर बहुत ही पतला बन जाएगा तो डोसा आपका कभी भी क्रिस्पी नहीं बनेगा अगर आप चाहे तो इसमें थोड़ा जींजर चिली का पेस्ट भी दाल सकते है उससे वो टेस्टी लगेगा ये कंसिस्टंसी हमको ऐसी चाहिए जिससे ये कोट हो ऐसे कोटिंग हो जाए तो समझो कि ये आपका बैटर पोरिंग भी है और थिक भी है जब भी आप डौसा स्प्रेड करो तो इसकी आज दीवी नहीं करनी है लेकिन उसको टेमपर करना है गीले टीश्यू से या तो पानी छीड़क के अब हम डालेंगे डौसा का बैठर पहले सेंटर में डालेंगे फिर ऐसे सेंटर से लेके हम मूँ करेंगे आउटसाइड यह देखिए कितनी आसानी से यह बढ़िया सा स्प्रेड हो जाता है अब इसको फुल फ्लेम पे थोड़ा कुक होने देंगे जब तक कि यह थोड़ा गुल्डन ना हो जाए अब इस पे हम डालेंगे हल्का सा ओयल अब यह थोड़ा गुल्डन होने लगा है तो अब हम क्या करेंगे ऐसे बटर लेके इसके उपर थोड़ा गिसेंगे अब आप देख सकते हो कि यह बहुत ही अच्छी तरह गुल्डन होने लगा है जब यह सुनरा होने लगे तब इस पे हम डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला इस पर आप पीजा सॉस डाल सकते हो, चीज डाल सकते हो, कोई भी अच्छा सा स्टफिंग डाल सकते हो यह डोसा बहुत ही क्रिस्पी होने लगा है, आप देख सकते हो लास्ट में हम डालेंगे रेड चिली पाउडर इसके उपर थोड़ा डालेंगे धनिया यह देखिये, कितना ब्यूटिफुल कलर आ रहा है अब डोसा हम ऐसी, जो एकदम स्लिक एज हो, ऐसा ही लेना है हमको, स्पैचूला तो यह देखिये, फटा फट यह डोसा बना, इसको हम फोल्ड करते हैं एंड वाव, इस इस वन अफ दे बेस्ट डोसा, देखिये आहा, कितना क्रिस्पी हुआ है, तो अभी हम इसको सव करेंगे